रिक्वेस्ट करी थी कि विटामिन से रिलेटेड डाउट्स आते हैं काफ़ी तो उससे रिलेटेड वीडियो बनाए जाए। तो आज मैं आपके सामने उससे रिलेटेड सारे अच्छे अच्छे ट्रिक्स लेके आया हूँ। इनको अगर आप एक बार वीडियो देखेंगे, इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चन आता है आप एग्जाम में बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्लिक करेंगे उस क्वेश्चन को सही। चलिए फ्रेंड्स, इसमें अपन आगे चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपको क्या दिख रहा है यहाँ पर? एक रथ दिख रहा है। रथ के ऊपर आपको एक टॉफी दिख रही है, सिर्फ एक टॉफी दिख रही है आपको, ठीक है। इस पिक्चर को ध्यान रखें ना, इस पिक्चर को आप जब देखोगे इससे ही रिलेटेड पूरा विटामिन छुपा हुआ है, तो इस चीज को थोड़ा ध्यान से देखना। जब भी एग्जाम में विटामिन से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तुरंत ये इमेज आपके दिमाग में क्लिक हो जाएगी। रथ है, रथ पर एक टॉफी रखी है, ठीक है। आगे चलते हैं। देखिए रथ पर एक टॉफी का लॉजिक ये है कि विटामिन ए है, vitamin B, vitamin C, vitamin D और ई और के अपने को पता होता है सीरीज। सेम सीरीज अपन जमाना है रथ पर एक टॉफी, पर तो अपना साइलेंट रहेगा, हटा देंगे उसको। र से आपका रेटिनॉल मिल जाएगा, थ से थाइमिन, ऐसे आपको ए से एस्कॉर्बिक अम्ल, क से कैल्सीफेरॉल, ऐसे आपको सीरीज पूरी मिल जाएगी। ये आप एक कोड याद रखिएगा, रथ पर एक टॉफी। इससे आपका विटामिन से रिलेटेड जो केमिकल नाम होते हैं विटामिन के, ए का क्या नाम है, बी का क्या नाम है, सी का केमिकल नाम क्या है, तो इजीली आपको ये आंसर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। अगली बार क्वेश्चन में एग्जाम में ये आता है कि कौन से विटामिन पानी में घुलनशील होते हैं, कौन से विटामिन वसा में घुलनशील होते हैं, तो इसको देखते हैं अपन। इसका मैंने एक टेस्ट करा। क्या टेस्ट करा कि मैंने एक गिलास में पानी लिया, एक गिलास में वसा लिया। तो मैंने क्या करा, एक कीड़ा लिया, उसको पानी में भी डाला और वसा में भी डाला। क्या करा फ्रेंड्स, पानी में भी डाल दिया कीड़े को और वसा में भी डाल दिया। हुआ क्या इसके बाद देखिएगा, हुआ ये कि वसा में तो कीड़ा घुल गया, देखो आपको कहीं से कहीं तक नहीं दिखेगा, पर पानी में कीड़ा घुल नहीं पाया। तो इसका लॉजिक ये है कि आपको मैं बता दूं कि वसा में कीड़ा घुल गया था, इसलिए कीड़ा होता है के ई डी ए, मतलब विटामिन के, ई, डी और ए जो है वो वसा में घुलनशील है और पानी में घुलनशील है। जो रिमेनिंग जो बच रहा है वो सारा पानी में घुलनशील है। तो इस तरीके से अगर आप ये ट्रिक अगर याद रखेंगे, दिमाग में एक बार देख लेंगे, तो कभी भी आपको डाउट नहीं होगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं जीके से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आता रहता हूँ। तो अगर आपको ये चैनल अच्छा लगेगा तो मुझे आप प्लीज़ कमेंट करके भी बताइए कि आपको किस तरीके से कौन सा वीडियो कौन सा अच्छा लगता है, तो मैं उससे रिलेटेड वीडियोस डालता रहूँगा। ठीक है फ्रेंड्स।